कोब्रा कांड केस में एलविश यादफ 14 दिन की नियाईक हिरासत में भीज गए हैं एलविश की फैमिली फ्रेंड्स और तमाम चाहने वाले लोग उन्हें बेकसूर बता रहे हैं महीं बॉलिवूड के कई स्टार्स ने एलविश यादफ को सपोर्ट किया है अब इस लिस्ट में कचा बदाम गर्ल यानी अंजली अरोडा का नाम भी शामिल हो गया है एक पॉड़कास्ट में अंजली अरोडा से एलविश यादफ को लेकर सवाल किया गया जहां उन्होंने अपने दोस्त का सपोर्ट करते हुए उन्हें बेकसूर बताया अंजली ने कहा मुझे नहीं लगता कि वो इस तरह की किसी भी चीज में शामिल है वो पता नहीं कैसे उसमें फस गया अंजली को तो ये भी यकीन है कि एलविश को 14 दिन की नियाई खिरासत में नहीं भेचा गया है उन्होंने का हमें नहीं पता सच क्या है इसलिए किसी भी चीज पर यकीन ना करे ये पहला मौका नहीं है जब अंजली अरोडा ने एलविश यादव को सपोर्ट किया है इससे पहले बिग बॉस के वक्त भी वो यूटूबर को सपोर्ट करती दिखाई दी थी वहीं अंजली के अलावा बेबिका दुरुवे ने भी एलविश को सपोर्ट किया है एलविश और बेबिका बिग बॉस ओटिटी टू में एक साथ दिखाई दिये थे दोनों की शो में अच्छी दोस्ती हुई थी वहीं अब एक इंटर्वियो में बेबिका ने कहा वैसे अलविश अदव के चाहने वाले तो उन्हें सपोर्ट करी रहे हैं लेकिन आपको क्या लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए फिलाल हमारे इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक शेर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले करे मे seguir-चैनल करें करी रहे हärड हमें प्राभ है हमेट है है एंड फिलायक्रा झार जाता है है झाल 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 झाल